तो देखिए, सबसे पहले जिक्र देश के प्रधानमंत्री का ही कर लेते हैं। PM modi का बयान आता है। PM modi की तरफ से कहा गया है कि समान नागरिक संहिता की जरूरत पूरा देश कर रहा महसूस। दैनिक जागरण के पेज नंबर एक, कुछ दिन पहले भाजपा के घोषणा पत्र में समान नागरिक संहिता के लिए प्रतिबद्धता जाता चुके जता चुके प्रधानमंत्री narendra modi ने फिर से दोहराया है कि पूरा देश इसकी जरूरत महसूस कर रहा है। उन्होंने ये भी कहा है कि उत्तराखंड में ये लागू हो चुका है और पूरा देश इसे स्वीकार चुका है, जिसके कारण
देखिए, आपको बता रहे हैं लगातार किस तरीके से इस खबर को तरजीह दी गई है। समान नागरिक संहिता की जरूरत पूरे देश महसूस कर रहा है, विरोध छोड़े विपक्ष। देखिए, प्रधानमंत्री ने क्या कहा, जरा इसको भी समझ लीजिए आप। पीएम ने कहा कि उत्तराखंड UCC लागू और पूरा देश इसे स्वीकार कर चुका है। बखूबी जानते हैं विपक्ष के नेता, हम पहले से ही समान नागरिक संहिता के बारे में बात कर रहे हैं। हमारा दृष्टिकोण स्पष्ट है। कुछ राजनीतिक ताकतों ने स्वार्थवश अलग-अलग वर्गों के लिए अलग-अलग कानून की पैरवी की है। तो कहा कि मैं मानता हूं कि पूरा देश मेरा परिवार है। देखिए, इस खबर को कहीं ना कहीं ऐसे भी समझा जा सकता है, क्योंकि देखिए लोकसभा चुनाव तो नजदीक है ही, लेकिन इसके अलावा आप ये देखिए कि चाहे बात UCC की हो या फिर एनआरसी की हो, लगातार जो सरकार है, bjp जो है, वो हमेशा यही कहती आई आंचल कि ये जो जितने भी हम कानून लेके आ रहे हैं ये सभी सरकार के पक्ष में, यूं कहे कि जनहित में है। और UCC लागू करने वाला उत्तराखंड पहला राज्य बन चुका है। इसमें किसी के अधिकारों का हनन नहीं होगा, ये आप समझ लीजिए।
और देखिए, उत्तराखंड का जब जिक्र आ रहा है तो उत्तराखंड में कई ऐसे विरोधी भी है जो इसका विरोध कर रहे हैं। अक्सर विपक्ष में बैठे लोगों का काम यही होता है कि जब सरकार की तरफ से कोई भी कानून लाया जाता है या फिर कोई नया नियम लेकर के आया जाता है उसका विरोध करते हैं, उसमें कई खामियां गिनवा देते हैं। लेकिन उत्तराखंड की जब जनता का जिक्र करें, जनता के बीच जब पहुंचते हैं तो जनता इससे काफी ज्यादा खुश है। और उत्तराखंड की जनता ये चाहती है कि ना सिर्फ देवभूमि में बल्कि पूरे देश में ये आना चाहिए। उत्तराखंड की जनता खुद ये बात कहती है दीपिका।
और ये बड़ी बात है, क्योंकि यहाँ पर यदि आप देखें एनआरसी की बात कर लीजिए, UCC की बात कर लीजिए, साफ तौर पे कह दिया गया था कि देखिए हम हमारा जो इस तरह के कानून लाने का मकसद ये होता है कि जो वंचित हमारे ही जन हैं, जो तुम्हारे देशों से पिछड़े हुए हैं या उनको वहां से निकाल दिया गया है, उन्हीं के समर्थन में उन्हीं को नागरिकता दी जा रही है।
हम्म।
अच्छा, ये आप जरूर समझ लीजिए कि आपकी नागरिकता या किसी विशेष वर्ग की नागरिकता को इससे कोई नुकसान नहीं होगा। आप भारत के बाशिंदे हैं, भारत के बाशिंदे रहेंगे, ये बड़ी बात है। अच्छा, ये जो मैसेज है, कुछ स्थितियां गूफ अप वाली भी हैं यहाँ पे आंचल, इन तमाम चीजों को कहीं ना कहीं सरकार को आम जनता के बीच जाना होगा और इसे क्लियर करना होगा। कुछ चीजें ऐसी हैं जो उलझ जाती हैं।
हम्म।
बिल्कुल, और जो चीजें उलझ जाती हैं, ऐसा नहीं है कि इसी मुद्दे को लेकर के तमाम ऐसी चीजें होती है राजनीति में जो कि उलझ जाती है, लेकिन बैठ करके जब उनका समाधान किया जाता है तो सुलझ भी जाती है। क्योंकि दीपिका, ऐसी कोई चीज नहीं है कि जब चीजें उलझे तो वो सुलझाई नहीं जा सकती है। कहा जाता है कि बैठ करके शांतिपूर्ण तरीके से जब समस्या को समझा जाए तो उलझी हुई चीजें आसानी से समझी जा सकती है।
लेकिन इन तमाम बयानबाजी से एक बात स्पष्ट हो जाती है कि साफ तौर पर bjp कह चुकी है कि चाहे वो एनआरसी हो, UCC हो, जो कानून जनहित के लिए है उनको तो लागू किया ही जाएगा। हालांकि कांग्रेस जो है, आपने देखा होगा पश्चिम बंगाल में भी किस तरीके से ममता बनर्जी जो है लगातार विरोध करी है कि यहाँ पर UCC लागू नहीं हो सकता, एनआरसी लागू नहीं हो सकता, क्योंकि हम लागू नहीं होने देंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं राजनीति जो है इस पूरे मामले में आ ही जाती है। आंचल,
बिल्कुल, और जब UCC उत्तराखंड में लागू हुआ, उत्तराखंड की जनता इतनी खुश है, शायद यही वजह है दीपिका कि भारतीय जनता पार्टी इस बार अपने मैनिफेस्टो में UCC लेकर के आई है और वायदा किया है देश की जनता से कि पूरे देश में अगर एक बार फिर से मोदी सरकार आती है तो ये पूरे देश में UCC लागू किया जाएगा। एनआरसी का जिक्र किया जाए तो असम का वायदा किया था कि असम में लागू होगा, असम में हो चुका है। एक नवंबर की वो तारीख है जब राज्यसभा में गृह मंत्री अमित शाह की तरफ से ये बयान दिया गया था कि अगर एनआरसी असम में आता है, असम में इसका प्रभाव जब देखेंगे, जनता से जानेंगे, जनता खुश है, तो इसे भी पूरे देश में लागू करने की कोशिश हमारी तरफ से की जाएगी। लेकिन पहले वहां की जनता से जानना जरूरी है। और यही bjp की एक अच्छी चीज है कि कुछ भी चीज वो लेकर के आते हैं, कोई भी नियम लेकर के आते हैं, तो जनता से उसका फीडबैक जरूर लिया जाता है।
देखिए, जनता से फीडबैक लेना लाजमी इसलिए भी हो जाता है क्योंकि आप मैनिफेस्टो में वो तमाम बातें करते हैं जो जनहित से जुड़ी होती है। देखिए, अभी मैनिफेस्टो जारी किया bjp की ओर से, तमाम तरीके से कांग्रेस का मैनिफेस्टो जारी किया गया। कांग्रेस के मैनिफेस्टो में उन्होंने साफ तौर पे ये कह दिया था कि हम संविधान में बदलाव करेंगे। ये एक बड़ी बात है। ये bjp भी कह रही है कि कांग्रेस ने कहा कि संविधान में बदलाव किया जाएगा, या कांग्रेस का ये कहना है कि bjp जो है वो लगातार दबाव बना रही है और ऐसे किसी भी आ, कानून को नहीं लाया जाएगा जो कि जनता के हित में नहीं है। फिलहाल दोनों ही अपनी अपनी स्थितियां उनकी बनी हुई है। अच्छा, चलिए आगे बढ़ते हैं।
और देखिए, प्रधानमंत्री की तो हमने बात कर ली है कि प्रधानमंत्री narendra modi की तरफ से क्या कुछ UCC को लेकर के कहा जा रहा है, लेकिन गृह मंत्री अमित शाह का भी बयान सामने आया है और उनकी तरफ से कहा यह जा रहा है कि देश में जो आतंकवाद है वो खत्म हो रहा है। अमर उजाला के पेज नंबर तेरह पर यह खबर है।
तो फिलहाल आपको बता दें किस तरीके से बयानबाजी का दौर शुरू हो गया। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने बुधवार को कहा कि narendra modi सरकार बहुत कम समय में देश से नक्सलियों का पूरी तरीके से सफाया कर देगी। छत्तीसगढ़ में सुरक्षा बलों के द्वारा उनतीस माओवादियों को मार गिराने के बाद एक दिन के बाद उन्होंने एक बयान में कहा कि केंद्र सरकार आतंकवाद नक्सलियों के खिलाफ लगातार अभियान चला रही है। तो बहुत जल्द सफाया हो जाएगा छत्तीसगढ़ में नक्सलियों का। चूंकि आप देखिए, चाहे बात मध्य प्रदेश की हो, यानी कि पश्चिम मध्य प्रदेश में, और यूं कहें कि मध्य प्रदेश में कई हिस्से ऐसे हैं जो नक्सल प्रभावित हैं और इसी को लेकर बड़ी बयानबाजी दी गई है।
और देखिए, ये अमर उजाला के पेपर में हम ये खबर दिखा रहे हैं, जहां पर देश में नक्सलवाद पूरी तरह से,
तो फिलहाल देखिए, नक्सलवाद एक बड़ी समस्या देश के लिए बनी हुई है और इसी को लेकर कहा गया है कि बहुत जल्द नक्सलियों का सफाया कर दिया जाएगा।
और देखिए ये खबर, देश में नक्सलवाद का पूरी तरह से सफाया होगा। गृहमंत्री अमित शाह की तरफ से ये बयान आया है और साथ ही गृहमंत्री अमित शाह ने ये भी कहा है कि छत्तीसगढ़ में तीन महीने में 80 से ज्यादा नक्सली ढेर हुए। और देखिए, बीते दिनों भी छत्तीसगढ़ से ही खबर सामने आई थी जब उनतीस से ज्यादा जो नक्सली हैं वो ढेर किए गए थे। हालांकि उस मुठभेड़ के दौरान हमारे भी तीन जवान घायल हुए थे, लेकिन नक्सली घायल हुए थे।
और ये बहुत बड़ी बात है कि कांकेर में किस तरीके से हमला किया गया और इस बीच लगातार क्या होता है ना, हम आंचल दूसरों से यानी कि आतंकवाद से लड़ सकते हैं जो सीमा पार से है, लेकिन जब बात अपनों के भीतर की आती है तो बहुत सोचने समझने की जरूरत पड़ जाती है। नक्सलियों को कई मर्तबा समझाया गया है, उनको मेन स्ट्रीम में लाने की जरूरत है और ये लगातार सरकार की कोशिश रहती है कि उनको मुख्य धारा से जोड़ा जाए। लगातार आपने देखा होगा कि सर्च ऑपरेशन लगातार चलता रहता है। सर्च ऑपरेशन के द्वारा किस तरीके से तमाम जो नक्सली हैं वो मारे जाते हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि अभी चूंकि अब लोकसभा चुनाव भी है और नक्सली किस तरीके से सक्रिय हो गए हैं, तमाम नक्सलियों को ढेर किया जा रहा है, लेकिन अब जरूरत क्या है, उन नक्सलियों को समझाइश तो काफी दे दी गई है। या अमित शाह का, गृह मंत्री का ये कहना है कि समझाइश के बाद अब एक वक्त, एक सीमा निर्धारित कर दी गई है किस तरीके से अब नक्सलियों को मार गिराया जाएगा। या तो वो यूं कह सकते हैं मेन स्ट्रीम में आ जाए या फिर आत्मसमर्पण कर दे, लेकिन यदि वह अडिग रहे, सेना को नुकसान पहुंचाया और इसी के कहीं ना कहीं ग्रामीणों को नुकसान पहुंचाया, तो उनको टारगेट अब जरूर किया जाए।